हाय एवरीवन, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। यार देखो, long-term में तो सारे निवेशक ठीक होते हैं, क्योंकि कोई बेट अपनी गलत भी निकल जाती है तो अपन बोलते हैं कि कोई बात नहीं, होल्ड कर लो थोड़ा सा, आगे चल के मार्केट बढ़ जाएगा, return आ जाएगा। तो long-term में तो कोई गलत नहीं होता। आर्ट आता है investing का short term investing में। तो इस वीडियो पे मैं आपको लॉजिक के साथ, मैक्रो इकोनॉमिक्स के साथ समझाने वाला हूं कि short term investing की अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं। ये वीडियो स्पेशली यूजफुल है अगर आप ये सोच रहे हो कि आपके पास कुछ पैसा पड़ा हुआ है अभी, अभी आपको कहाँ पे डाल देना चाहिए, एफडी में, आरडी में, स्टॉक मार्केट में डाल देना चाहिए, रियल एस्टेट में डाल देना चाहिए। तो मैं आपको उसका लेके short term view point समझाऊंगा। जब मैं short term की बात करता हूँ तो मेरा व्यू पॉइंट है दो साल या उससे कम। तो इस व्यू पॉइंट को लेके मैं आपको पूरी कहानी समझाने वाला हूँ। उससे पहले मैं आपको एक मैक्रो इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूं जो है पैसे की इनहेरेंट वैल्यू को लेके। अब पैसे की इनहेरेंट वैल्यू क्या होती है, मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं। तो जैसे 2020 में जब कोविड की क्राइसिस आई, तो उस टाइम पे जैसी क्राइसिस आई थी फरवरी मार्च के आसपास भारत में, तो उस टाइम पे पैसे की इनहेरेंट वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि स्टॉक मार्केट से बहुत सारा पैसा निकल गया था, बहुत सारे लोगों ने वो पैसा निकाला, अपने बैंक अकाउंटों में डाल लिया। सिमिलरली उस टाइम पे अनफॉर्चुनेटली लोगों को अपने बिजनेसेस बंद करने पड़ रहे थे क्योंकि कोई बाहर आ ही नहीं सकता था, तो बिजनेस चलने बंद हो गए। तो उस टाइम पे क्या हुआ, जो बिजनेसेस चल रहे थे वो अनफॉर्चुनेटली कुछ टाइम के लिए रुक गए और पैसे का फ्लो बंद हो गया। तो पैसा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, जिसके पास जो भी पैसा था वो जोड़ तोड़ के बैठ गया कि भाई साहब कुछ त्राही त्राही आने वाली है तो मैं रुक जाता हूँ, फिर मैं देखूंगा कि आगे चल के क्या करना है। तो ऐसी सिचुएशन में जब कोई आपदा आ जाती है तो पैसे की जो इनहेरेंट वैल्यू होती है, जो उसकी एक नेचुरल वैल्यू होती है, वो अपने आप में बढ़ जाती है। जिनके पास पैसा था उस टाइम पे उन्होंने क्या किया, उन्होंने जाके वो पैसे को इन्वेस्ट कर दिया स्टॉक मार्केट में जब मार्केट गिर गया था, और उसी साल मार्केट ने ऐसी दौड़ लगाई कि उनके सौ सौ परसेंट return बन गए। मेरे भी return अच्छे खासे बने थे क्योंकि उस टाइम पे मेरे पास कुछ पैसा था, मैंने उसे जाके गिरते हुए मार्केट में लगा दिया और मेरे पैसे की ग्रोथ अच्छी हो गई। अब कई लोग बोलेंगे कि यार short term में तो स्टॉक मार्केट होती नहीं है ये वो, लेकिन जिन लोगों ने 2020 की तबाही में पैसा लगाया था उनका तो पैसा बहुत तेजी से बढ़ गया, उनको तो short term में बहुत फायदा हुआ। तो ये अज्यूम कर लेना कि कोई एसेट क्लास सिर्फ long-term के लिए होता है, वो चीज गलत है। मार्केट की टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो पहला एग्जाम्पल तो ये हो गया। अब मैं आपको दूसरे एग्जाम्पल की तरफ ले चलता हूं। तो 2016 से करीब करीब 2019-20 तक सिचुएशन ये थी दुनिया में कि इंटरेस्ट रेट बहुत कम थे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप चार्ट पे देख सकते हो कि यूएस का इंटरेस्ट रेट जो था वो करीब करीब क्लोज टू जीरो था। अगर आपने मेरा इंटरेस्ट रेट पे वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसको पिंड कमेंट्स में डाल दूंगा, आप जाके एक बार देख लेना, आपको और स्टोरी क्लियर हो जाएगी। लेकिन जब इंटरेस्ट रेट कम होते हैं तो उस समय पे एफडी के रेट्स भी कम होते हैं और बाकी जो पैसे की इनहेरेंट वैल्यू होती है वो भी कम हो जाती है। कि आप जाके बोलोगे कि मेरे पास ये दो हजार रुपए नोटों की गड्डी है, आप जाके इसकी एफडी बनवा दो, मुझे कितना return दो? बैंक बोलेगा कि मैं तो आपको पांच परसेंट return दूंगा, कराना है कराओ वरना भाड़ में जाओ। कि ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, जब इंटरेस्ट रेट ऑलरेडी बहुत कम होते हैं तो उस टाइम पे हम ये आर्ग्यूमेंट दे सकते हैं कि पैसे की इनहेरेंट वैल्यू बहुत ज्यादा कम होती है। तो उस टाइम पे आप बोलोगे कि यार ये जो एफडी आरडी कराते हैं ये तो short term इंस्ट्रूमेंट है, अगर हम हाइब्रिड फंड में पैसा डाल दें, ये तो short term इंस्ट्रूमेंट है, तो हमें अगर short term में पैसा चाहिए तो हमें एफ डी आर डी करा लेनी चाहिए, तो वो पर्सपेक्टिव भी गलत होता। तो इन स्टोरी से कहने का तात्पर्य सिंपल सा ये है कि कोई भी asset class short term long term नहीं होती। बेसिकली आप टाइमिंग क्या लगा रहे हो कि इस चीज में, वो ज्यादा मैटर करता है। हाँ, आप अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए एसेट क्लासेस को, जैसे कि स्टॉक हो गया या बॉन्ड हो गया या fixed deposits हो गए, इनको आप दिमाग में एक डिफरेंशिएशन बैठा सकते हो कि यार short term में अगर पैसा डालना है तो एफ डी आर डी की तरफ बढ़ जाएंगे। ये बाकी के इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिसमें आप short term के लिए जनरली पैसा डाल सकते हो। अगर आपको long-term के लिए पैसा डालना है तो आप इक्विटीज म्यूचुअल फंड में डाल दो। तो इस वीडियो पे मैं आपको सात एसेट क्लासेस की सिंपल सी कहानी बताऊंगा जिससे आपको short term investing का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ये काफी सारे एडवांस स्ट्रैटेजीज मैं आपको बता रहा हूं, तो कृपया करके ऐसे वीडियोस को लाइक जरूर करिएगा और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको इस तरीके के वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले और इस तरीके के वीडियोस ज्यादा भारतीयों तक पहुंचे और उनको फाइनेंशियली अवेयर बनाएं। तो चलिए चर्चा को शुरू करते हैं एंड मैं सात एसेट टाइप्स के बारे में बात करूंगा और मैं ये भी बताऊंगा कि मैं बल्क इन्वेस्टमेंट करने वाला हूं और मैं कहां करने वाला हूं, वो आंसर भी मैं पूरे वीडियो में रिवील करूंगा। तो चलिए सबसे पहला एसेट क्लास हम डिस्कस करते हैं इक्विटीज या स्टॉक मार्केट। अब अगर आपके पास लमसम पैसा पड़ा हुआ है तो क्या अभी ऐसी सिचुएशन बनती है कि आप जाके इक्विटी मार्केट में बल्क इन्वेस्टमेंट कर दो? तो यहाँ पे शॉर्ट में आंसर निकल के आता है नहीं, आपको इस टाइम पे बल्क इन्वेस्टमेंट स्टॉक मार्केट में नहीं करनी चाहिए। तो चलिए मैं आपको चार्ट पे ले चलता हूं और पूरी कहानी समझाता हूं। तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि ये nifty 50 का चार्ट है और ये पूरा मार्केट की कंडीशन इंडिकेट करता है कि इस रेजिस्टेंस लाइन को एक, दो, तीन, चार, पांच, छह बार टच किया और फाइनली ब्रेकआउट दिया। तो मार्केट ने अभी अभी थोड़ा सा ब्रेकआउट दिया है। अब आपने जाके, मान लो आपके पास दस लाख रुपए पड़े हुए हैं, आपने सोचा मार्केट तो दौड़ लगा रहा है, मैं भी जाके अपना पैसा मार्केट में डाल आता हूं। तो आपने लगा दिए यहाँ पे दस लाख। अब क्या सिचुएशन हो सकती है? पहली चीज तो ये कि मार्केट डांस करता हुआ वापस नीचे आ जाए, ये आपके लिए बहुत चिंताजनक विषय हो जाएगा। दूसरी चीज ये कि यहां से मार्केट साइडवेज मूव करे और काफी टाइम तक साइडवेज मूव करता रहे एक सर्टन रेंज में, वो है रेंज करीब करीब सत्रह हजार छह सौ से लेके उन्नीस हजार पांच सौ तक। इस रेंज के बीच में मार्केट थोड़े दिन डांस करेगा, फिर देखेगा कि आगे दौड़ लगानी है कि क्या करना है। तो इस टाइम पे सौ बातों की एक बात, मार्केट कर रहा है कंसोलिडेट और वो ये डिसाइड कर रहा है कि उसको आगे लंबी छलांग लगानी है कि अभी थोड़े टाइम और कंसोलिडेट होते रहना है। तो ये जो लेवल था यहाँ पे, यहाँ पे बल्क बाइंग लेवल नहीं आता है। अगर मार्केट टूट के नीचे गिर जाए, अगर मार्केट इससे नीचे आ जाए तो हो सकता है वो बल्क बाइंग लेवल होगा, मैं वीडियो आगे बना दूंगा। लेकिन अभी हाल फिलहाल आपको स्टॉक मार्केट में बल्क इन्वेस्टमेंट करने की ऐसी कोई जरूरत नहीं है। अगर आप सोचते हो कि यार इक्विटीज से मेरा पैसा बहुत जल्दी ग्रो कर जाएगा, तो ये बिल्कुल ठीक बात है कि इक्विटीज में बहुत पैसा बनता है और आपको भी, अगर आप स्पेशली यंग हो तो आपको काफी पैसा अपना इक्विटीज में लगाना चाहिए, नो डाउट अबाउट that. लेकिन समय वाली बात होती है, जैसे अभी हाल फिलहाल बहुत नेगेटिव सेंटिमेंट्स हैं अमेरिकन tech stocks को लेके, तो लिंक में मैं अपनी एक वेस्ट डाल देता हूं, वहां पे जाके आप देख सकते हो कि मैं किस तरीके के American stocks, American tech stocks खरीद रहा हूं।
अभी यूएस के tech stocks में अच्छी बल्क बाइंग अपॉर्चुनिटी है। ये कब तक रहेगी मुझे नहीं पता, लेकिन हाल फिलहाल अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी है। अगर आप कुछ पैसा बल्क में डालना चाहते हो तो कोई परेशानी नहीं है यूएस में। लेकिन अभी आपने नोटिस करा होगा कि जो फाइनेंस के इंडिया के स्टॉक्स हैं, एचडीएफसी बैंक हो गया, एक्सिस हो गया, आईसीआईसीआई हो गया, सब करीब करीब अपनी प्रीवियस हाई पे पहुंच चुके हैं। तो इस टाइम पे आपको बल्क बाइंग नहीं करनी चाहिए, थोड़ा वेट एंड वॉच करना चाहिए। अगर आप स्टॉक्स में पैसा डाल रहे हो या फिर इंडेक्स इन्वेस्टिंग भी कर रहे हो तब भी आपको बल्क में पैसा अभी हाल फिलहाल नहीं डालना चाहिए। तो अब नेचुरल सवाल आता है कि यार अच्छा चलो मार्केट में थोड़ी अपॉर्चुनिटीज अपनी निकल गई, जब मार्केट नीचे था तब तो इन्वेस्ट करा नहीं, अब बल्क इन्वेस्टमेंट करना नहीं है, तो अब बल्क इन्वेस्टमेंट की अगर अपॉर्चुनिटी बनती है तो वो कहाँ पे बनती है? तो वो इंटरेस्टिंगली बनती है fixed deposits में। तो मैं आपको थोड़ी सी कहानी समझा देता हूँ कि fixed deposits में अच्छा टाइम क्या होता है पैसा इन्वेस्ट करने का, और मैं आपको पूरी स्टोरी डेटा के थ्रू समझाऊंगा। तो यहाँ पे आप इस चार्ट के थ्रू देख सकते हो कि अभी जो एफडी रेट्स हैं वो करीब करीब भारत में 6% के आसपास हैं। आप ये चीज़ भी नोटिस करोगे कि ये 6% का रेट काफ़ी अच्छा रेट माना जाता है। यहाँ पे मैं रेपो रेट की बात कर रहा हूँ, तो रेपो रेट होता है सरकार की तरफ से आधारित रेट। ये एक तरीके का मदर ऑफ ऑल रेट्स होता है। अगर रेपो रेट बढ़ जाए किसी भी इकोनॉमी में तो उससे आपके एफडी रेट्स भी बढ़ जाएंगे, उससे आपके होम लोन रेट्स भी बढ़ जाएंगे, तो जितने भी प्रकार के लोन रेट्स होते हैं वो सारे के सारे बढ़ जाएंगे। तो एफडी रेट एक तरीके का मदर रेट हो गया, और हम यहाँ पे देख सकते हैं कि इसने अभी काफी तगड़ी छलांग लगाई हुई है। तो इस टाइम पे अगर आप जाके फिक्स डिपॉजिट करोगे तो आपको क्या प्राइमरी एडवांटेज है? तो इसके दो तीन मुख्य एडवांटेजेस हैं, मैं आपको इकोनॉमिक्स के फॉर्म में समझाता हूं। तो सबसे पहला पॉइंट जो आपको समझना है वो ये समझना है कि इंटरेस्ट रेट अभी पीक हो चुके हैं कि आगे जाके होंगे। अब इसकी गारंटी तो कोई नहीं ले सकता, मैं आपको स्टैम्प पेपर पे लिख के ये चीज़ नहीं दे सकता कि आगे चल के इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे नहीं, लेकिन इस पॉइंट पे जब इंटरेस्ट रेट और रेपो रेट भारत में 6% के आसपास पहुंच चुके हैं तो इस स्टेज से ये रेट बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जाना चाहिए। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, इसके लिए आप इस चार्ट को देखिए, यहां से आपको पता चलेगा कि यूएस में जो इन्फ्लेशन था वो एक पॉइंट पे 9% था। अब पिछले तीन महीने से ये इन्फ्लेशन रेट जो है वो नीचे आता चला जा रहा है। तो इंटरेस्ट रेट बढ़ाए या घटाए क्यों जाते हैं? तो उसका नंबर वन रीजन निकल के आता है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना। अब आपने देखा कि इन्फ्लेशन ऑलरेडी कम होता जा रहा है इकोनॉमी में, इसलिए मुझे लगता है कि ये जो छह परसेंट का रेट आप इंडिया में देख रहे हो ये बहुत ज्यादा ऊपर नहीं जाएगा और हो सकता है कि आगे जाके 2023 में ये इंटरेस्ट रेट कम हो जाए। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि कम हो जाएगा क्योंकि 2024 में भारत में इलेक्शंस हैं। इलेक्शन से पहले अगर स्टॉक मार्केट को ऊपर ले जाना है या बिजनेसेस को बेनिफिट करवाना है तो उसका सबसे आसान तरीका होता है कि आप सस्ते लोन दे दो। सस्ते लोन देने का मतलब क्या हुआ कि आप इंटरेस्ट रेट कम कर दो। तो इसलिए मुझे लगता है कि 2023 में एटलीस्ट फर्स्ट हाफ के बाद इंटरेस्ट रेट कम होंगे, ना कि बढ़ेंगे। इसलिए अभी आपके पास एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप दो-दो साल की एफडी बनवा लो और आपको जो सात सवा सात परसेंट इंटरेस्ट रेट मिल रहा है अभी हाल फिलहाल मिल रहा है कई सारे बैंकों में। फॉर एग्जाम्पल अगर आप आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में जाओगे और दो साल की एफडी बनवाओगे तो आपको आराम से सात सवा सात परसेंट पे इंटरेस्ट मिलेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि भारत में नॉर्मल इन्फ्लेशन होता है करीब करीब सात परसेंट। तो आप डेफिनेटली एक रिस्क फ्री वे में इन्फ्लेशन को बीट कर रहे हो, जो गोल ऑफ इन्वेस्टिंग होता है।
तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये दोनों मुख्य पॉइंट समझ में आ गए होंगे। और तीसरा पॉइंट ये आता है कि आपको हमेशा as a balanced portfolio investor बनी रहना चाहिए। अभी आपके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप अपना सेफ पोर्टफोलियो क्रिएट कर लो। फॉर एग्जाम्पल, अभी आप अगर दो या तीन साल के लिए एफडी में लॉक इन हो जाओ सात सवा सात परसेंट रेट पे, तो आपको तो इतना ही रेट मिलेगा। ये रेट तो कम करेंगे नहीं बैंक वाले। एक बार अगर आपने एफडी का लॉक इन कर दिया है दो या तीन सालों का, तो आपके लिए तीन साल तक आपका कुछ part of the portfolio safe हो जाएगा। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं समझता हूं कि एफडी में अभी निवेश करना एक अच्छा मूव है, क्योंकि इन्फ्लेशन को डेफिनेटली बीट कर रही है। इन्फ्लेशन पूरी दुनिया में और भारत में कम होता चला जा रहा है। सात सवा सात परसेंट एफडी रिटर्न एक अच्छा रिटर्न है और आगे चल के इंटरेस्ट रेट गिरने की संभावना बहुत ज्यादा है। और कई बार सवाल ये आता है कि हमें एफडी करानी चाहिए कि आरडी करानी चाहिए, तो यहाँ पे मैं एक स्निपेट पोस्ट कर देता हूं, आपको एफडी और आरडी में अंतर पता चल जाएगा, तो आप कृपया वीडियो को पॉज करके पढ़ लें। लेकिन सिंपल भाषा में एफडी और आरडी में मुख्य अंतर यह होता है कि एफडी जो आप कराते हो वो आप बल्क इन्वेस्टमेंट के लिए कराते हो, आरडी में आप रेगुलर इन्वेस्टमेंट के लिए करते हो। तो आरडी एक बहुत अच्छा निवेश नहीं है कंपेयर टू एफडी इस जंक्चर पे। तो अभी तक हमने इक्विटी यानी स्टॉक्स भी समझ लिए और एक डेट इंस्ट्रूमेंट जो एफडी आरडी होती है वो एक तरीके का डेट इंस्ट्रूमेंट होता है, वो भी समझ लिया। अब जो डेट इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो भी कई टाइप के होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने कई बार सुना होगा कि डेट म्यूचुअल फंड होते हैं, तो वो एक तरीके का डेट इंस्ट्रूमेंट हो गया। आपने कई बार ये भी सुना होगा कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं, वो भी एक अलग टाइप की डेट होती है। सिमिलरली कॉर्पोरेट डेट होती है, वो भी एक अलग टाइप की डेट होती है। तो अब नेचुरल सवाल आता है कि चलो यार इक्विटीज में तो अच्छा समय नहीं बनता बल्क इन्वेस्टमेंट करने का short term से, लेकिन ये जो बाकी के डेट इंस्ट्रूमेंट है इसमें क्या सिचुएशन है एफडी आरडी के अलावा, उनमें निवेश करना चाहिए कि नहीं? तो चलिए इस मुद्दे को समझते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं लिक्विड डेट फंड की। अब लिक्विड डेट फंड क्या होता है? लिक्विड डेट फंड होता है एक तरीके का म्यूचुअल फंड। इसमें आपका पैसा कहां पे निवेश हो रहा है? इसमें आपका पैसा निवेश हो रहा है डेट इंस्ट्रूमेंट्स में, ना कि इक्विटीज या स्टॉक्स में। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर आप दो हजार रुपए किसी म्यूचुअल फंड मैनेजर को देते हो, बोलते हो भैया हमारी तरफ से निवेश कर देना, वो जाके स्टॉक्स नहीं खरीदेगा I T C H U L, वो क्या करेगा? वो जाके खरीदेगा कॉर्पोरेट डेट या गवर्नमेंट डेट, इसको बोलते हैं बॉन्ड मार्केट। तो आपका पैसा जाके लग जाएगा कहां? बॉन्ड मार्केट में। तो यहां पे फॉर एग्जांपल आप जाके देख सकते हो कि एसबीआई लिक्विड फंड के बारे में बात हो रही है, इसने इतना इतना रिटर्न दिया है फोर एंड हाफ परसेंट के अराउंड पिछले साल में। और अगर आप जाके इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स चेक करोगे कि आपका पैसा एक्चुअली में लग कहाँ रहा है, तो आपका पैसा लग रहा है 91 डे टी बिल में, आपका लग रहा है रिलायंस रिटेल वेंचर्स। ये रिलायंस रिटेल वेंचर्स क्या है? ये स्टॉक नहीं है, ये रिलायंस की तरफ से डेट या बॉन्ड्स इशू करे गए होंगे, वो खरीदे गए हैं। तो यहाँ पे जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स आप देख रहे हो वो हो गई एक तरीके की डेट। तो ऐसे एसेट्स में क्या आपको अभी जाके निवेश कर देना चाहिए? मेरे हिसाब से आंसर आता है नहीं। अब इसकी मुख्य वजह क्या है? उसकी मुख्य वजह मैं आपको सिंपल भाषा में समझाता हूं। एक तो ये कि आप खुद जाके एफडी में निवेश कर सकते हो। तो भाई साहब आप जाके कमीशन क्यों दो म्यूचुअल फंड मैनेजर को? बहुत सारे म्यूचुअल फंड मैनेजर्स मेरे वीडियोस डिसलाइक कर देते हैं, ट्विटर ट्विटर पर टैग कर देते हैं, क्योंकि मैं लोगों के कमीशन बचवाता हूँ और उनका अनफॉर्चुनेटली नुकसान हो जाता है। लेकिन आप पूरी बात समझिए कि आप खुद अपने जाके एफडी में निवेश कर सकते हो और आपको ठीक ठाक बढ़िया रिटर्न ही मिल रहा है अभी, तो आपको फालतू में कमीशन देने की जरूरत नहीं है। और अब आपके पास एक एडिशनल इंस्ट्रूमेंट अवेलेबल है जिसमें आप खुद जाके बहुत आसानी से इन्वेस्ट कर सकते हो। वो एक रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है और इसको बोलते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। तो ये जी सेक और ट्रेजरी बिल्स एग्जैक्टली होते क्या हैं, आपको बहुत ज्यादा फाइनेंस की समझ होनी जरूरी नहीं है, लेकिन आपको समझने वाली बात यह आती है कि जैसे सरकार होती है उसको बहुत सारी चीजों में पैसा लगाना होता है। फॉर एग्जाम्पल रोड्स बनानी है, ब्रिजेस बनाने हैं, दुनिया भर के प्रोजेक्ट्स लेने हैं, तो वो जाके पैसा कैसे लेगी? आप बोलोगे टैक्स लगा के, हाँ वो तो एक तरीका हो जाता है, लेकिन उसके अलावा वो बॉन्ड मार्केट के थ्रू बॉन्ड इशू कर सकती है जिसको बोलते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। अगर इनका मैच्योरिटी पीरियड कम होता है तो इनको ट्रेजरी बिल्स भी बोलते हैं। ये यूजुअली नब्बे दिन के अराउंड की होती है। अब हमें फाइनेंस में पीएचडी तो करनी नहीं है, मोटा मोटा आप ये समझ लो कि ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती हैं। अब क्योंकि ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हैं ये काफी हद तक सेफ होती हैं। अभी तक भारत में प्रॉब्लम ये होती थी कि अगर आपको जी सेक या ट्रेजरी बिल्स में इन्वेस्ट करना होता था एज ए रिटेल निवेशक तो आपके लिए बहुत आसान नहीं होता था। अब आप इत्मीनान से जाके कॉइन बाय ज़ेरोधा करके एक ऐप आती है, उससे खुद जाके इसमें पैसा डाल सकते हो। अब इसमें रिटर्न कितना बनता है? इसमें सात से आठ परसेंट के आसपास का रिटर्न अभी आराम से बन सकता है। तो आप नेचुरली बोलोगे कि यार इसमें डाल देता हूं मैं पैसा, एफडी में डालने की क्या जरूरत है, आरडी में डालने की क्या जरूरत है। तो आप एक दो इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लेना। सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होता है, और मैं आपको मोटा मोटा समझा रहा हूं। तो अगर आप टी बिल या जी सेक में पैसा डाल रहे हो तो आपको पैसा मैच्योरिटी पे ही मिलेगा। तो सबसे पहली दिक्कत ये हो जाती है कि अगर आपको बीच में पैसे की जरूरत पड़ गई तो आप फंस जाओगे, क्योंकि ये इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं इलिक्विड, ये सेकेंडरी मार्केट में ट्रेड होते हैं, आप बेच वेच सकते हो, लेकिन इसमें काफी नुकसान हो जाता है। तो अगर आप मान लो आपने दो लाख रुपए डाल दिए टी बिल या जी सेक में, तो ऐसा नहीं है कि आपका मन करा कि भाई कल तोड़वा लेंगे पैसा वापस मिल जाएगा बहुत आसानी से, तो ये होना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए अगर आप अनश्योर हो कि आपको उस एक दो लाख रुपए की जरूरत है तो आप कृपया करके एफ डी आर डी में डाल देना, जी सेक टी बिल के चक्कर में मत रहना। लेकिन अगर आपको थोड़ा सा ज्यादा रिटर्न चाहिए सेफली और आपको उस पैसे की डेफिनेटली जरूरत नहीं है तो आप जी सेक टी बिल में डाल दो, काफी सेफ होता है, उसमें कोई इशू नहीं है। पर्सनली मैं अभी अपना सेफ पोर्टफोलियो, जिसको इमरजेंसी फंड पोर्टफोलियो बोलते हैं, मैं जी सेक टी बिल और एफडी में कुछ पोर्शन अपना पैसा डाल रहा हूं। जब मार्केट थोड़ा सा दौड़ लगाने लगेगा तो मैं एफडी तोड़वाऊंगा और उस पैसे को डाल दूंगा मार्केट में। अगर मेरे पास कोई ऐसा बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आ गई बीच में कि यार मार्केट में त्राही त्राही मच गई है, जाके इन्वेस्ट कर दो, बहुत पैसा बढ़ जाएगा, तो हो सकता है मैं उस एफडी को पहले तोड़वा लूं। याद रखिएगा कि मैं टी बिल और जी सेक पहले नहीं तोड़वा सकता। अब एक नेचुरल सवाल आता है कि यार मैंने तो ये भी पढ़ा है कि कई सारे इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म होते हैं, उसके थ्रू अगर आप कॉर्पोरेट डेट में पैसा डाल दो तो आपको बारह बारह परसेंट भी मिल जाता है, नौ दस परसेंट तो डेफिनेटली मिल जाता है। तो क्या ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स में हमें पैसा डाल देना चाहिए? अब मैं इसका आपको हाँ या ना तो नहीं बोल सकता, लेकिन मैं आपको रिस्क प्रोफाइल समझा देता हूँ। तो बेसिकली इस तरीके की डेट को बोलते हैं कॉर्पोरेट डेट। ये यूजुअली 9 या 10 परसेंट रिटर्न तो डेफिनेटली देती है और कई बार उससे ज़्यादा भी दे देती है। और ये जो कॉर्पोरेट्स होते हैं, फॉर एग्जांपल आईटीसी हो गया या हिंदुस्तान यूनिलीवर हो गया, इस तरीके की कंपनियां भी बॉन्ड इशू कर देती हैं। जैसे पिछले एग्जाम्पल में हमने समझा कि जो जी सेक होती है वो कौन इशू करता है, वो वाले बॉन्ड्स वो करती है सरकार। सिमिलरली अगर इस तरीके के बॉन्ड्स प्राइवेट कंपनियां इशू करने लगे तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं कॉर्पोरेट डेट। तो अब नेचुरल क्वेश्चन आता है कि आपको short term में अभी इस तरीके की कॉर्पोरेट डेट खरीदनी चाहिए, क्योंकि डेफिनेट फायदा तो लग रहा है कि हमें जी सेक में सात या आठ परसेंट मिल रहे हैं और अगर कॉर्पोरेट डेट में जा रहे हैं तो नौ या दस परसेंट मिल रहे हैं। अब ध्यान ये रखिएगा कि ये जो कॉर्पोरेट डेट होती है ये थोड़ी सी ज़्यादा रिस्की होती है। अब ऐसा क्यों? इसके पीछे की कहानी बहुत सिंपल है कि अगर कॉर्पोरेट डेट आपको 9 या 10 परसेंट रिटर्न दे रही है तो ये समझने वाला पॉइंट है कि ये प्रोजेक्ट्स जिनमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, ये वाला पूरा पैसा जो आपसे लिया जा रहा है, उसमें क्या ये कंपनी 12 परसेंट तेरह परसेंट रिटर्न जनरेट कर पाएगी कि नहीं। अगर वो 10 12 15 परसेंट रिटर्न नहीं जनरेट कर पा रही है और उसको आपको 12 परसेंट रिटर्न वापस करना है तो वो कैसे करेगी? तो इस सिचुएशन में तो कंपनी बैंकरप्ट हो जाएगी। अब ये मैंने आपको पूरी चीज़ बहुत आसान भाषा में समझाई और अभी ऐसे ही कुछ कंसर्न्स आ रहे हैं डेट मार्केट में कि डेट मार्केट थोड़ा सा रिस्की होता चला जा रहा है। तो अगर आप कॉर्पोरेट डेट में पैसा डाल रहे हो तो कृपया थोड़ा ध्यान से डालना और फालतू की कंपनियों में मत डाल देना, क्योंकि आपने अगर फालतू की कंपनियों में पैसा दिया बारह पंद्रह परसेंट रिटर्न के चक्कर में तो हो सकता है वो पूरी की पूरी कंपनी डूब जाए। तो थोड़ा सा ध्यान से इस गेम में खेलना। मैं अभी हाल फिलहाल कॉर्पोरेट डेट में बिल्कुल भी पैसा नहीं डाल रहा हूं, क्योंकि अभी इंटरेस्ट रेट एनवायरमेंट इकोनॉमी में थोड़ा बढ़ा हुआ है। तो अब अगला सवाल आता है कि यार अगर short term में इन्वेस्ट करना है तो क्या घर में इन्वेस्ट कर दें? अब घर तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होता है, अक्षत आप बात कर रहे हो short term इन्वेस्टमेंट की और आप यहाँ पे बात कर रहे हो घर की। अब एक्चुअली घर खरीदना एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड डिसीजन होता है और इसमें अभी आंसर डिपेंड करता है कि आपको घर खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए, वो इस सिंगल पॉइंट पे डिपेंड करता है कि आपको डील किस तरीके की मिल रही है। फॉर एग्जाम्पल अभी मैंने हाल फिलहाल गोवा में घर खरीदा, मुझे वो डील बहुत अच्छे रेट पे मिली। ऐसा क्यों? क्योंकि जो बिल्डर बना रहा था उसको अपने दूसरे प्रोजेक्ट कंप्लीट करने थे, मेरे पास कैश था, कैश मतलब काला धन नहीं, लिक्विड मनी। तो मेरे पास लिक्विड मनी था, मैंने उससे बोला कि यार मैं आपको दे देता हूँ, कोई इशू नहीं है, आप मुझे डील अच्छी दे दो। तो उसने मुझे डील अच्छी दे दी। अब ऐसा नहीं था कि वो मेरा दोस्त था उसने मुझे डील अच्छी दे दी, ऐसा कुछ भी नहीं था। उसने मुझे डील अच्छी इसलिए दी क्योंकि अभी मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़े हुए हैं। अब जाके अगर आप होम लोन ले रहे हो तो मान लो आपको आठ साढ़े आठ परसेंट पे वो होम लोन मिलेगा। आज से एक साल पहले वही होम लोन आपको एक डेढ़ परसेंट कम मिलता था। आप बोलोगे कि डेढ़ परसेंट से क्या ही फर्क पड़ता है, डेढ़ परसेंट के फर्क से करीब करीब एक करोड़ रुपए के लोन पे पंद्रह हजार रुपए की ई एम आई में डिफरेंस आता है। तो अभी हाल फिलहाल जो रियल एस्टेट मार्केट है वो एक बायर्स मार्केट है कि अगर आपके पास पैसा है और आप जाके अच्छी डील ले सकते हो। तो आप कैश या लिक्विड मनी से पेमेंट कर दो, आपको काफी अच्छी डील मिलेंगी, क्योंकि बहुत सारे बायर्स हैं ही नहीं। आज से छह महीने बाद या साल भर बाद जब इंटरेस्ट रेट कम हो जाएंगे तो बहुत सारे बायर्स आ जाएंगे, क्योंकि होम लोन के रेट कम हो गए, बहुत सारे लोग होम लोन लेना चाहेंगे। तो उस टाइम पे आप इसी प्रॉपर्टी को फ्लिप करके, फ्लिप करके मतलब बेच के पैसा कमा सकते हो। लेकिन इसी डील को अगर आप बहुत सारा होम लोन लेके कर रहे हो तो प्रॉबेबली आपको थोड़ा वेट कर लेना चाहिए। अब फाइनल एसेट क्लास आता है कि गोल्ड और सिल्वर, क्या आपको वो चीज खरीदनी चाहिए short term में? एब्सोल्युटली नहीं, कृपया करके मत खरीदेगा। ये रहा चार्ट जो आपको यूएस की गोल्ड रेट बताता है। आप क्लियरली देख सकते हो कि गोल्ड ने नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं। गोल्ड एक अच्छा एसेट नहीं है short term investing के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, long-term investing के पॉइंट ऑफ व्यू से। गोल्ड सेंसिबल इन्वेस्टमेंट तब होता है जब इकोनॉमी में रिस्क होती है। For example Russia Ukraine war होने वाला है, दुनिया भर की नेगेटिव चीजें होने वाली हैं, तब गोल्ड और सिल्वर भागने लग जाते हैं। लेकिन अभी इकोनॉमी में रिस्क कम हो रही है, ना कि बढ़ रही है, इसलिए आपको गोल्ड से दूर रहना चाहिए। गोल्ड एक अच्छा निवेश नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया है तो लाइक बटन जरूर दबाइए और मुझे कॉमेंट में बताइए कि आप अपना पैसा short term के लिए कहां पे इन्वेस्ट करने वाले हैं।